इतना मेंगा गिफ्ट क्यों लिया। दरसल हुआ यह है कि दिवाली की मौके पर मनीशा रानी ने अभिशेक को बहुत महंगा गिफ्ट दिया है जिसके बाद डिम्पल मलहान जो है वो अभिशेक को डाट रही है क्योंने मनीशा से इतना महंगा गिफ्ट नहीं लेना चाहिए था। बिग बोस OTT सीजन 2 के रणर अभिशेक मलहान सोचल मीडिया पर बहुत एक्टिव रहते हैं। अपनी फामली के बारे में अपने दोस्तों के बारे में हर एक बात बताते रहते हैं। सोने की गले में पहनने वाली चेन गिफ्ट की है। फुकरा इंसान ने बताया कि अलविश मनीशा और वो तीनों ही मिलने वाले थे लेकिन उनकी मीटिंग थी और अलविश मनीशा को बिग बॉस 17 में जाना था। इसलिए मुलकात नहीं हो पाई। बहुत सारे दिकते हैं लेकिन वो चाते हैं कि जल्द लोगों की डिमांट पर उन दोनों का साथ में गाना आए। अब शेक मलहान और मनीशा रानी की घर के अंदर जो दोस्ती थी वो अभी तक बरकरार है और फैन्स के लिए ये बात बहुत साथा मायने रखती हैं। बात करें इस गिफ्ट की तो फुकरा इंसान ने जब मनीशा रानी का गिफ्ट खोला तो उसमें सोने की चेन निकली। उसमें किंग का एक लॉकेट था। उनकी माँ जिमपल ने कहा कि उन्हें इतने महंगे गिफ्ट से नहीं लेने चाहिए। तो मना नहीं कर पाए। अभिशेक मलहान ने हाल ही में मनीशा को 10 मिस्ट्री बॉक्स गिफ्ट किये थे जिसमें आइफोन 14 प्रो मेक्स के लावा लक्जरी बैग, पर्फ्यूम समीत कई बड़िया समान थे। इसके अलावा यूट्यूबर ने एक्टिव को एक डेनिम जाकेट भी गिफ्ट की थी, साथी चॉकलेट्स भी दी थी, ये सब देख मनीशा काफी खुश हो गई थी, दोनों के दोस्ते रियालिटी शो के दोरान हुई और आज तक दोनों के नाम का हैश्टेग कभे भी ट्रेंट करने लगता है। आप हमारा ये विडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उससे भी लाइक केजिए। बॉलिवुट टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं फिल्मे बीट।